इस विडियो का उदेश केवल ज्यान और जानकारी से हैं. अगर आप इसका साधना करना चाहते हैं, तो किसी सिध्ध पुरुष के देख रेख में करे, अन्यथा इसका उतरदाई आप स्वया होंगे. करन पिशाचनी, नाम सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं कि इसकी सिध्धी से आप किसी के भी बारे में जान सकते हैं. सत्य भी है यहां आपको किसी भी व्यक्ति का भुत वर्तमान बताने में सक्षम है. इसलिए करन पिशाचनी की सिध्धी के लिए भरसत प्रयास चुरू कर परन्तु एक बात भूल जाते हैं कि हर इतर योनी की एक मर्यादा होती है। सबसे कास और महत्वपूर्ण बात यह है कि सिर्फ नाम सुनकर ही लोग इसे पाना चाहते हैं, कुछ पाभी लेते हैं, परन्तु अधिक्तम छे माह से ज्यादा संभाल नहीं पाते हैं। उसका कारण है अधूरा ज्यान। सबसे जरूरी बात आप लोगों को बता दूं कि कर्ण पिशाचनी की सिध्धी आम आदमी के लिए नहीं है। और आम आदमी को करण पिशाचनी की सिद्धी करना भी नहीं चाहिए, इसकी सिद्धी करने वाला परिवार से सदैव विरक्ट रहता है और साधना में जरा सी भी चूक की, तो सर्वस्वहरन कर लेती है करण पिशाचनी, जिस कारण उसके परिवार में अकाल मृत्यू भी होन परिवार में रहकर इसकी सिध्धी कभी नहीं हो सकती है। अगर हो भी गई तो परिवार विध्वन्स हो जाती है। इन सभी के उपभाग भी होते हैं। कारण है अकाल मृत्यू। वाहन दुरघटना, जानवर द्वारा मारने पर या कह लीजिये अधूरी इच्छाओं के साथ आकस्मिक मृत्यू वाले मनुष्य पिशाच पिशाचनी बनते हैं। अपराधी तत्व भी अकाल मौत मरते हैं। ऐसे तो पिशाच की और भी वर्ग होते हैं। उन्ही मेंसे करण पिशाचनी बहुत अधिक प्रचलित हैं। इसके नाम सुनते ही हर साधक के मन में इसको सिध करने की लालसा जागती है। करण पिशाचनी बहुत ही शक्ती शाली होता हैं। इसे त्रिकाल दर्शी भी मना जाता हैं क्योंकि यह साधक को भुत, भविश्य और वर्तमान तीनों कालों की हर पल की जानकारी देती हैं। लेकिन यह भविश्य को जानने में सक्षम नहीं, यह प्रकृती के नियम के विरुद्ध हैं। कर्ण पिशाचनी अपार शक्तियों से भरी एक अध्भुत स्त्री रुप होती है। कर्ण पिशाचनी मिंटों में उसकी सारी जानकारी साधक के कान में बता देती हैं। कर्ण पिशाचनी अपने साधक को उसके घर के सभी लोगों की पल-पल का खबर देती रहती हैं। साधक अपने घर वालों से अपने समाज से घेना करने लगता है। ये तो आप सभी को पता ही होगा कि ज्यादातर घर के और समाज के लोग ही लोग ही एक दुसरे के बारे में अच्छा बुरा बात चीत करते रहते हैं। इसी स्थिती में साधक के उपर एक गहरा प्रभाव पड़ेगा, वह पागल हो सकता है। मित्रों यह पिशाचन सिद्ध तो जल्दी हो जाती है, लेकिन यह साधक से उम्मीद रखती है कि वह इस प्रेतनी के प्रती पूर्ण समर्पन और घोर आस्था के साथ रहे। यह पिशाचनी मरने के बाद साधक को अपने साथ पिशाच लोक में ले जाती है, इस लोक से इन पिशाच साधकों की मुक्ती महाप्रलय से पहले संभव नहीं है। मित्रों अब हम आपको कर्ण पिशाचनी को सिद्ध करने के मंत्र विधी बताने जा रहे हैं। यह ग्यारह दिनों तक चलने वाली कर्ण पिशाचनी की साधना के लिए रात या दिन को चौगडिया मुहूर्त के दोरान पीतल या कांसे की थाली में उंगली के द्वारा सिंदूर से त्रिशूल बनाएं। और फिर शुद्ध गाय का धी और तेल के दो दीपक जलाएं और उसका सामान्य पूजन करें। उसके बाद 1100 बार मंत्र का जाप करें। इस प्रयोग को कुल 11 दिनों तक दुहराने से कर्ण पिशाचनी सिद्ध हो जाती है। मंत्र इस प्रकार है ओम नमा कर्ण पिशाचनी, अमोग सत्यवादिनी मम करने अवतरावतर, अतीता नागतवर्त मानानी, दर्शे दर्शे मम भविश्य, कथे कथे ही कर्ण पिशाचनी स्वहा। साधना से पुर्व जानने योग्य बाते, यह साधना केवल जानकार व्यक्ति के देखरेख में करनी चाहिए। थोड़ी सी भी तुरुटी होने पर यह पिशाचन नाराज होकर दंड भी देती है। पिशाचों को पूजने वाले उनहीं के लोक में जाते हैं। करन पिशाचनी अगर सिध्ध हो गई तो साधक को मुक्ति प्राप्त नहीं करने देगी, वेश बदल कर यह अपने साधक के पास आती रहती है। विचार करने योग्य बाते। मित्रो मोक्ष पाने के लिए सिर्फ मानव जीवन ही मिलता है। इसलिए मनुष्य योनी को दुरलब कहा गया है। बड़े भाग मानुष्टन पावा, सुर्दुरलब सब ग्रंथ ही गावा। अर्थात बहुत ही भाग्य से यह मनुष्टन मिलता है। देवता भी मानव शरीर के लिए तरस्ते हैं। मित्रो मानव का उदेश्य मोक्ष प्राप्त करना ही है। उस परम ज्योती में समाहित होना है। लेकिन हम मुर्ख मानव अपनी इच्छाओं और भोग विलासों को पुरा करने के लिए ऐसे निचय योनियों की पुजा करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि पिशाचनी की इच्छा भी मुक्त होने की होती हैं। लेकिन उसके पास मानव का तन नहीं है और ना ही कोई दुसरा साधन। मानव चाहे तो उस परमपिता अनंत जोती की पुजा अराधना कर अपने सभी कामनाओं को पुरा कर सकता है।